जय हिंद। आज हम लोग बेसिकली mines act होता क्या है और ये जो mines act है वो आपका बेसिकली mines rules से कैसे अलग होता है, क्या-क्या खासियतें होती है mines act में और mines act में बेसिकली हम लोग को पढ़ना क्या होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, कोल माइंस में काम सुरक्षापूर्वक हो, यानी कि कोल माइंस में जो भी काम कर रहे हैं उसको हम लोग सेफ्टी प्रिकॉशन लेते हुए कर रहे हैं और साथ ही साथ माइंस में ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट करें ताकि जो वर्क पर्सन वहाँ पे काम कर रहे हैं उसका जो स्वास्थ्य है उस पर कोई असर ना पड़े। साथ ही साथ उस काम के समय में कुछ-कुछ जो वर्क पर्सन होते हैं उसको सु-, सुख सुविधा की आवश्यकता होती है। तो ये सभी चीज़ों की जो सुनिश्चित करने के लिए सरकार ने mines act 1952 बनाया है। बेसिकली आप कह सकते हैं कि mines act 1952 इसलिए बनाया गया है ताकि हमारे माइंस में कैसे सेफली हम लोग वर्क कर सकते हैं और हमारा जो वर्क पर्सन है उसका हेल्थ को मद्देनज़र रखते हुए कैसे हम अच्छे तरीक़ा से माइंस के एटमॉस्फेयर को क्रिएट कर सकते हैं और साथ ही साथ हमारे जो वर्क पर्सन है उसका कुछ सुख सुविधा उनको मिलना चाहिए। ये सभी चीज़ों के जो सुनिश्चित करने का जो जिम्मेवारी है वो आपका mines act ही आपको प्रोवाइड करता है। माइंस पर लगने वाला यह सबसे सुपीरियर कानून होता है। इसके नियमों को हम लोग सेक्शन यानी कि धारा कहते हैं। दोस्तों, mines act में आपको सिर्फ और सिर्फ व्यापक कानून के बारे में पढ़ना है जो कानून आपके माइंस से रिलेटेड होंगे, जैसे माइंस को कैसे हम लोग सुरक्षापूर्वक कानूनी ढंग से चलाने की किसकी जिम्मेवारी होगी, माइंस को चलाने के लिए किन-किन सब्जेक्ट पे हम लोग को कानून बनाए जाएंगे, कानून बनाने और बदलने का क्या तरीका होगा, चीफ इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टरों का जो क्या-क्या पावर उनको दिए जाएंगे, कानून का यदि कोई भी व्यक्ति उल्लंघन करता है तो उसको क्या सज़ा दी जाएगी, उसमें आपको जो वर्क पर्सन है उसका कितना देर तक वो ड्यूटी कर सकता है और उसका छुट्टी का जो भी प्रावधान है वो सभी आपके mines act में ही दिए गए हैं। यदि हम लोग एक सरल भाषा में बोलें तो mines act में हमको बेसिकली कानून के ही बारे में पढ़ना है जो कानून आपके माइंस से रिलेटेड होगा। दोस्तों, mines act के अंतर्गत बनाए गए बहुत सारे कानून हैं जिनमें से आपका आता है कोल माइन रेगुलेशन 2017, फिर आता है metalliferous mines regulation 1961, mines rule 1955, mines rescue rule 1985, vocational training rules 1966, mines creche rule 1966।
दोस्तों, mines act का ही पावर को यूज़ करके बेसिकली आपका माइंस के रूल्स रेगुलेशन को बनाए गए हैं। तो आप बेसिकली कह सकते हैं कि जो mines act है वो आपका सुपीरियर है और mines act के अधीन ही आपका coal mines regulation, metalliferous mines regulation, mines rule, ये सभी चीज़ें आती है। तो आपको यह जानकारी कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आप चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को Subscribe करें। मिलते हैं एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।